अब मणिपुर जैसे राज्य में जो हिंसा की घटना हुई और डिजिटल INDIA बन रहा है, फर्जीवाड़ा करने के लिए पकड़ पकड़ के लोगों को लाते हैं कि एनडीए एनडीए का बैठक है, पहाड़गंज स्टेशन से पकड़ लेता है। अब इस ढंग का कृत्य और मणिपुर बहुत चिंता की बात है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आपकी सरकार है वहाँ, एनडीए कहाँ है? वो नॉन नॉन डेमोक्रेटिक अलायंस मैंने नाम बताया उसका।
एनडीए।
Modi है तो मुमकिन है, Modi है तो सब सब कुछ संभव है। कहाँ है
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। अब देश में जो विपक्षी नेताओं ने मिलकर महागठबंधन बनाया है उसका नाम रखा है INDIA, यानी कि अब लड़ाई होगी India versus NDA, India versus BJP, या कह सकें तो India versus Modi, Narendra Modi. तो अब लड़ाई होनी है 2024 में। INDIA, INDIA बड़ा बढ़िया नाम रखा है आप लोगों ने।
INDIA? मांगता जवाब। धर्म संकट उनके लिए है जो वोट फॉर INDIA पहले बोल चुके हैं। अब परेशानी का सबब बन गया आदरणीय Narendra Modi जी के लिए वोट फॉर INDIA, तो अब INDIA मांगे जवाब। तो स्वाभाविक है INDIA शब्द इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि इस देश के अंदर में जिस ढंग से संवैधानिक संस्थाओं पर हमले हो रहे थे, अध्यादेश के माध्यम से देश को चलाने की बात हो रही थी। अब मणिपुर जैसे राज्य में जो हिंसा की घटना हुई और डिजिटल INDIA बन रहा है, अब बहत्तर दिन के बाद,
नहीं, कल तो प्रधानमंत्री ने कहा कि मेरे दिल में बहुत पीड़ा है, बहुत क्रोध है।
नहीं नहीं मैं मैं बता रहा हूँ, छत्तीस सेकेंड मात्र, पूरा वीडियो निकाल के देख लीजिए, छत्तीस सेकेंड उनके मुंह से निकल सका कि पीड़ा है। मैं यह जानना चाहता हूं कि डिजिटल INDIA में बहत्तर बहत्तर दिन पहले जो घटना हुई थी, ये कैसा डिजिटल INDIA बना रहे थे कि इतनी लोमहर्षक, दुखद, पीड़ाजनक, आपत्तिजनक घटना हुई और डिजिटल INDIA के प्रधान सेवक को बहत्तर दिन बाद, वो भी जब लोकसभा पार्लियामेंट शुरू होता है तब इनको एहसास होता है भाई क्यों नहीं गए अब तक। जब अमित शाह जी वहाँ तीन दिन रहे और हिंसा वहाँ थमा नहीं, उसके बाद आदरणीय प्रधानमंत्री जी उज्जैन मध्य प्रदेश चुनावी रैली करने जाते हैं, फर्जीवाड़ा करने के लिए पकड़ पकड़ के लोगों को लाते हैं कि एनडीए एनडीए का बैठक है, पहाड़गंज स्टेशन से पकड़ लेता है।
एनडीए की बैठक में तो दल सब थे, वो क्या
तो दल कल कल ना खुलासा किए कि ऐसा दल है जो दो हज़ार इक्कीस में जिसका विलय हो गया, उसका न विधायक है न सांसद है न उसका कोई इकाई है। वो लगता है पहाड़गंज स्टेशन पर पकड़ लिया कि चलो चलो बैठक है, वो अशोका होटल में हो रहा है। अब इस ढंग का कृत्य और मणिपुर बहुत चिंता की बात है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आपकी सरकार है वहाँ, भाजपा की सरकार है, क्यों नहीं अब तक मुख्यमंत्री के खिलाफ कार्रवाई आप कर रहे हैं? आप क्या बोल रहे हैं भाई? छत्तीस सेकंड मात्र, मैं पूरा वीडियो सुना उनका, मुझे पीड़ा हुई, मैं घड़ी देख करके देख रहा था कि मात्र छत्तीस सेकंड ये आदमी मणिपुर के बारे में बोलता है। सर्वदलीय बैठक दस मिनट का आप करते हैं, कोई औचित्य है क्या? है राहुल गांधी जाते हैं, आप जाने नहीं देते हैं। भाई सामाजिक समूहों के बीच शांति स्थापित करना होगा, उसके लिए सर्वदलीय पहल करिए, दल श्रेय मत लीजिए, श्रेय तो आप ले ही लिए कि हम करवाए हैं। सरकार आपकी है, तमाम छोटे मोटे समाज राजनीतिक दल हों चाहे बड़े राजनीतिक दल हों, विभिन्न सामाजिक समूह हों, सबको मिला कर कर करके एक शांति की पहल होनी चाहिए।
तो अब मतलब ठीक है, आप तो विरोधाभास आपका दिख रहा है, INDIA अब एनडीए से टकराने चला है ना?
एनडीए कहाँ है? नॉन नॉन डेमोक्रेटिक अलायंस मैंने नाम बताया उसका, नॉन डेमोक्रेटिक।
एनडीए
इनको कोई लेना देना नहीं है संविधान से, न इनको लेना देना है संसद से, न इनको कोई कुछ भी लेना देना है। मैं यह जानना चाहता हूं कि INDIA नाम से परहेज क्यों? मैंने देखा है
अब तो सुना है कि अब तो मामला भी आ गया, मुकदमा भी दर्ज हुआ है।
ये क्या मुकदमा दर्ज हुआ था? INDIA ने कहे था पाकिस्तान कहें, क्या कहें, क्या कहें? गले का घेघ हो गया INDIA. INDIA vote for India कैसे बोले? शाइनिंग INDIA अटल जी की सरकार ने चलाया, आप मेक इन INDIA चला रहे हैं। हम जब INDIA एनडीए INDIA नाम हमने नामकरण कर दिया, तब क्या कर रहे हैं ये लोग? कानूनी पेचीदगी मुलझना चा, उलझाना चाहते हैं। इसका मतलब भयभीत हो गए, नाम से डर गया। जब नामे से डर गया तभी तो काम होने ही वाला है।
वो तो लक्ष्य लेकर चले हैं कि 400 प्लस सीटें जीतेंगे इस बार।
कर्नाटक में भी वही लक्ष्य था इनका। अमित, देखिए समय बदलता है आदमी का।
तो अमित शाह भी तो अभी आए ही थे, हुंकार भर के गए हैं।
नहीं, अमित शाह, अमित शाह, Narendra Modi सब आएंगे, सबको आना। अहंकार जो होता है ना, वह उसका नाश हो जाता है। तो अहंकार इनके मन के अंदर था। दक्षिण भारत से भाजपा है कहाँ भाई? इसको विश्लेषण लोग करते नहीं है। पूरे दक्षिण भारत से भाजपा साफ। कौन स्टेट में है हम, हमको बताइए? और कितने राज्यों के अंदर में कांग्रेस और गैर भाजपा की सरकार है, कितने राज्यों में भाजपा की सरकार है? अब देख लीजिए ना भाई। तो उदाहरण है, एक आब औरा बनाया गया था कि Modi है तो मुमकिन है, Modi है तो सब, सब कुछ संभव है। कहाँ है? आने वाला चुनाव आने दीजिए, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, यहाँ की जनता भी प्रतीक्षा कर रही है कि जितना फर्जी घोषणा है, नहीं तो अभी नौ साल बेमिसाल बोल रहा है, पंद्रह दिन से चुप हो गया है ये सब। क्योंकि कार्यक्रम के नाम पर क्या बोलिएगा गांव में कि बारह सौ रुपये सिलेंडर दे रहे हैं आपको हम, क्या बोलिएगा? गली बना दिए, नली बना दिए, बिजली पहुंचा दिए, स्कूल बना दिए, अग्निवीर भारत माँ के सपूत ही बना रहे हैं। कितना बड़ा जालिम है राजनीति का ये लोग कि नेता लोग एमएलए, एमपी, एमएलसी बनेगा, उसका पाँच साल छः साल का कार्यकाल होगा। अब भारत माँ का सपूत अग्निवीर बनेगा तो उसका कार्यकाल चार साल का। इससे बड़ा अन्याय क्या होगा कि भारत माँ का सपूत अगर राष्ट्रीय सुरक्षा में वो शहीद हो गया तो उसको अनुकंपा का लाभ नहीं, नेता को अनुकंपा का लाभ, नेता को पेंशन मिलेगा, अब भारत माँ के सपूत को नहीं मिलेगा। तो जो भारत माँ के सपूत का नहीं होगा वो INDIA का कैसे हो जाएगा?
देखिए, INDIA, Indian National Developmental Inclusive Alliance बनकर तैयार है और INDIA वर्सेस एनडीए की लड़ाई तो होगी, लेकिन एनडीए का फुल फॉर्म भी कुछ अलग बता रहे हैं नीरज कुमार, मुख्य प्रवक्ता हैं जेडीयू के। क्या कुछ उन्होंने कटाक्ष करते हुए कहा है और गाँव में जाकर क्या बता रहे हैं, क्या कहेंगे, सवाल बहुत हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।